राम राम जी, क्या हाल है सारे का? Real India चैनल पर आप सारे साथियों स्वागत है। और भाई आज सुबह सुबह आपके लिए धमाकेदार अपडेट लेकर अपडेट ये है कि दसवीं पास बेरोजगारों के लिए पचहत्तर हज़ार पदों पर जो है बम्पर भर्तियां निकली है भाई, यानी टोटल पद जो है पचहत्तर हज़ार सात सौ अड़सठ पद हैं। और किस डिपार्टमेंट में है और कौन कौन से पद हैं और दसवीं पास के लिए वो इसमें क्या कुछ एग्जाम पैटर्न रहेगा और क्या कुछ जो इसमें फ़ीस रहेगी और लास्ट डेट क्या रहेगी और अप्लाई करना जो प्रोसीजर क्या कुछ रहेगा वो आपको मैं संपूर्ण जानकारी इस वीडियो में दूंगा। तो वीडियो में जो है संपूर्ण जानकारी पाने के लिए वीडियो को शुरू से अंत तक जरूर देखिएगा और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर कीजिएगा ताकि और साथियों को भी जो है भर्ती के बारे में जो है पता चल सके। और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा ताकि जो भी लेटेस्ट अपडेट आए आपको जो अपडेट मिल सके। तो चलिए दोस्तों शुरू कर लेते हैं बिना टाइम वेस्ट किए वीडियो। तो दोस्तों सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ कि ssc यानी स्टाफ सिलेक्शन कमीशन ये सेंटर का जो है होता है और इसमें जो है पचहत्तर हज़ार सात सौ अड़सठ पदों पर भर्तियाँ निकली हैं, जिसमें भाई इसमें C A P F, N I A, S S F, rifle और इसमें जो है असम राइफल। तो इसमें जो है टोटल जो है पचहत्तर हज़ार सात सौ अड़सठ पदों पर कांस्टेबल के पदों पर भर्तियां निकली हैं। और उसकी जो आवेदन की ऑनलाइन अप्लाई करने स्टार्टिंग डेट है वो जो है चौबीस ग्यारह दो हज़ार तेईस यानी चौबीस नवंबर दो हज़ार तेईस रहेगी। और उसकी जो है फॉर्म की सबमिशन की जो लास्ट डेट रहेगी वो रहेगी अट्ठाईस बारह दो हज़ार तेईस यानी अट्ठाईस दिसंबर दो हज़ार तेईस रहेगी। और इसमें जो है ऑनलाइन जो फीस कटवाने की जो है रिसिप्ट की जो है डेट रहेगी वो रहेगी अट्ठाईस दिसंबर दो हज़ार तेईस। और इसमें जो है जनरेशन अगर आप ऑफलाइन फ़ीस कटवाते हैं ऑफलाइन चलाने की फ़ीस रहेगी इसमें अट्ठाईस बारह दो हज़ार तेईस ही रहेगी। और यदि ऑनलाइन फ़ीस करते हैं तो उसकी उनतीस बारह दो हज़ार तेईस रहेगी वही, ठीक है। और बात कर लेते हैं अब चलान भी जो है इसमें जो है उनतीस बारह दो हज़ार तेईस से पहले जो है फिलअप कर यानी चलान निकालने की अट्ठाईस बारह दो हज़ार तेईस रहेगी। और उसकी जो है लास्ट डेट जो है पेमेंट की चलान के थ्रू बैंकिंग में या किसी भी तरह जो है उनतीस बारह दो हज़ार तेईस रहेगी। और उसका जो एग्ज़ाम होगा वो एग्ज़ाम जो फरवरी दो हज़ार चौबीस में रहेगा। तो दोस्तों बात कर लेते हैं भाई कौन कौन सी पोस्ट है कांस्टेबल के लिए। सबसे पहले पे लेवल की बात करें तो पे लेवल इसमें अठारह हज़ार से छप्पन हज़ार नौ सौ रुपये रहेगा और ये रहेगा लेवल एक के लिए। और लेवल दो, लेवल तीन के लिए इक्कीस हज़ार सात सौ से उनहत्तर हज़ार सौ रुपये रहेगा। तो इसमें वैकेंसीज कौन कौन सी हैं, वैकेंसीज में मोटी मोटी भाई मैं वो बताऊंगा भाई टोटल कितनी वैकेंसी हैं, मैं कैटेगरी वाइज नहीं बताऊंगा भाई। जैसे बी एस एफ के अंदर जो कांस्टेबलों की वैकेंसी है सत्ताईस हज़ार आठ सौ पचहत्तर रहेंगी। सी I S F constable की जो है आठ हज़ार पाँच सौ अट्ठानवे पोस्टें रहेंगी। सी आर पी एफ के अंदर जो है पच्चीस हज़ार चार सौ सत्ताईस पोस्टें रहेंगी। और ssb के अंदर जो है बावन हज़ार पाँच हज़ार दो सौ अठहत्तर पोस्टें रहेंगी। आईटीबीपी के अंदर जो है तीन हज़ार छः पोस्टें रहेंगी। एआर के अंदर जो है सैंतालीस सौ छिहत्तर पोस्ट रहेंगी। एसएसएफ के अंदर जो है पाँच सौ तिरासी पोस्ट रहेंगी। तो इस प्रकार जो टोटल पोस्ट जो है पचहत्तर हज़ार पाँच सौ तैंतालीस तो ये हो गई। और एनआईए के अंदर जो है दो सौ पच्चीस पोस्टें रहेंगी। तो टोटल मिलाकर के पचहत्तर हज़ार सात सौ अड़सठ पोस्टें बनती हैं भाई, जो कि कांस्टेबलों की हैं। तो आप जो इसमें अप्लाई कर सकते हैं। और दूसरी बात मैं बता देता हूँ आपको एज के बारे में, तो एज इसमें जो है अठारह से तेईस वर्ष जो है मांगी गई है। और जो ये उम्र जो है एक आठ दो हज़ार तेईस के अकॉर्डिंग होनी चाहिए, एक अगस्त दो हज़ार तेईस के अकॉर्डिंग जो है अठारह से तेईस उम्र जो है फीस उम्र होनी चाहिए। और उसमें जो है एस सी एस टी को पाँच साल की छूट रहेगी, ओ बी सी को तीन साल की छूट रहेगी, एक्स सर्विसमैन को तीन साल की छूट रहेगी। और child and dependent of victims killed in उन्नीस सौ चौरासी राइट्स और कम्युनल राइट्स ऑफ दो हज़ार दो इन गुजरात, उनको जो है पाँच साल की छूट रहेगी। इसी प्रकार children dependent of victim killed उन्नीस सौ चौरासी दो हज़ार दो गुजरात में, इसमें जो आठ साल की रहेगी। और children dependent of victim killed उन्नीस सौ चौरासी राइट्स और राइट्स ऑफ दो हज़ार दो in Gujarat S C S T, इसमें जो है दस साल की छूट रहेगी भाई। और, और भी जो है छूट है जो सरकार के नियम अनुसार रहेगी। तो इसमें अब बात कर लेते हैं भाई, मैं मैंने बताऊंगा, अगर पूरी वीडियो बताऊंगा तो वीडियो ज़्यादा लंबी हो जाएगी और आप जो वीडियो इतनी लंबी देखते नहीं हैं भाई। तो अब एजुकेशनल क्वालिफिकेशन देख सकते हैं आप, दसवीं पास मांगा गया है इसके अंदर। और इसमें जो है प्रॉपर वेबसाइट जो है आप जो देख सकते हैं H T T P S dot slash slash S S C dot N I C dot in पर जाकर के आप जो संपूर्ण जानकारी भी देख सकते हैं और ये पीडीएफ जो आप जो वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। और दूसरी बात बता देता हूँ आपको फीस के बारे में, तो फीस इसमें जो है सौ रुपये रखी गई है। S C S T ex serviceman और ई एस एम कैटेगरी और वुमेन के लिए जो है छूट रहेगी इसमें, इनको जो है फीस पे नहीं करनी है भाई। तो ये जो है आप देख सकते हैं ये एग्जाम सेंटर भी दिए गए हैं, जो जिसके नज़दीक जो एग्जाम सेंटर लगता है वो अपना एग्जाम सेंटर जो है फॉर्म फिल कर सकता है। और अब बात कर लेते हैं स्कीम ऑफ एग्जामिनेशन। एग्जाम भाई बीस नंबर की में जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग रहेगी, सॉरी बीस क्वेश्चन रहेंगे और टोटल चालीस अंक की जो इसमें रहेगी। और पार्ट बी में जनरल नॉलेज और जनरल अवेयरनेस के बीस क्वेश्चन रहेंगे, चालीस नंबर के रहेंगे। पार्ट सी में जो एलिमेंट्री मैथमेटिक्स के बीस क्वेश्चन रहेंगे, चालीस नंबर के। और पार्ट डी में जो है हिंदी इंग्लिश के जो बीस क्वेश्चन रहेंगे, चालीस मार्क्स के। टोटल इसमें जो साठ मिनट आपको जो है एग्जाम के लिए मिलेंगी और उसमें जो है नेगेटिव मार्किंग भी रहेगी, एक क्वेश्चन के जो है जीरो पॉइंट पचास मार्क्स जो है नेगेटिव मार्किंग कटेगी वही। और इसका जो संपूर्ण सिलेबस है भाई, जैसे जनरल इंटेलिजेंस रीजनिंग में क्या क्या रहेगा, जनरल नॉलेज जनरल अवेयरनेस में क्या रहेगा, तो इसका संपूर्ण सिलेबस जो है पीडीएफ में दिया गया है। और इसमें जो आप बात कर रहे थे फिजिकल टेस्ट, पीईटी टेस्ट भी होगा इसमें, तो पीईटी टेस्ट में रेस के लिए जो इसमें जो है मेल के लिए जो पाँच किलोमीटर इन चौबीस मिनट में करनी पड़ेगी भाई, और फीमेल को जो है एक पॉइंट छः किलोमीटर जो है आठ साढ़े आठ मिनट में करनी पड़ेगी। और इसी प्रकार जो है एक पॉइंट छः किलोमीटर की रेस जो है साढ़े छः मिनट में जो है करनी होगी मेल को, और 800 मीटर की जो है फीमेल को चार मिनट में करनी होगी। लेह लद्दाख के जो कैंडिडेट है उनको जो है इसमें छूट रहेगी। मोटी मोटी डिटेल बता रहा हूँ भाई, कोई थोड़ी बहुत डिटेल छूट जाए तो भाई उसके लिए माफ़ी चाहता हूँ कि वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी हो जाती है। अब पी एस टी के बारे में बात कर लेते हैं, तो इसमें मेल के लिए जो एक सौ सत्तर सेंटीमीटर हाइट रहेगी, फीमेल के लिए एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर हाइट रहेगी। और इसमें जो है छूट वगैरह भी रखी हुई, किन किन कैंडिडेट को कितनी छूट रहेगी इसमें वो भी सारा इसमें बता रखा है। तो अब बात कर लेते साथ ही जो है बिना फ्लाई जो अस्सी सेंटीमीटर होनी चाहिए और मिनिमम एक्सपेंशन जो है पाँच सेंटीमीटर रहेगी। और इसमें जो है ये देख सकते हैं भाई आप किन किन कैंडिडेट को जो है कितनी है दे रखी है इसमें। और वेट जो है वेट के बारे में इसमें दे रखा है भाई आप देख सकते हैं, जो मेडिकल स्टैंडर्ड के अकॉर्डिंग जो है होना चाहिए हाइट और मेडिकल मेडिकल स्टैंडर्ड के अंतर्गत जो है और उम्र के अंतर्गत जो है वेट होना चाहिए, ये सारा कुछ इसमें दे रखा है। तो इस वीडियो में भाई फिलहाल इतना ही, फिर मिलेंगे एक नई लेटेस्ट अपडेट के साथ। तो हमारे चैनल के साथ बने रहे, देखते रहिए Real India आपका अपना चैनल। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर करें और साथ ही जो है चैनल पर अगर आप नए आए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। तो इसी के साथ जय हिंद, जय भारत।